Hello students, you are most welcome on my YouTube channel Dr knowledge guru. Today is starting error of refractions. चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। आज आप लोगों के सामने error of refractions, यानी कि आपका जो एरर होते हैं, जो रिफ्रैक्टिव एरर्स होते हैं Refraction में, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे और जानेंगे कैसे क्या होते हैं। जो आपके सामने लेके आए हैं तीस questions, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका जो है। ठीक है, चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। Temporal crescent is seen typically in, ठीक है, देखिए फर्स्ट है temporal crescent is seen typically, यानी कि टेम्पोरल साइड में, यानी कि कान की साइड में जब हम देखते हैं तो कौन किस कंडीशंस में हमें प्रॉब्लम्स होता है, astigmatism के या hypermetropia या फिर myopia या फिर नन ऑफ the above, यानी इसमें कौन सा सही होगा तो आपको बताना है। तो कौन सा सही है, myopia, hypermetropia, astigmatism, कौन सा सही है? तो आपका इसमें टेम्पोरल क्रेसेंट जो है myopia सही होता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका blurring of vision for near work occurs in, blurring of vision for near work, यानी जब हम देखते हैं, हम नियर वर्क देखते हैं तो उसमें किस किस कंडीशंस में हमें नज़दीक की प्रॉब्लम होती है, hypermetropia की कंडीशंस में, preshbyopia की कंडीशंस में, या बोथ ऑफ द एबव या फिर नन ऑफ द एबव की कंडीशंस में। यानी कि जब हमें धुंधला दिखाई देता है तो वो कौन सा कंडीशंस होता है, वो आपका hypermetropia होता है तो भी नियर का प्रॉब्लम होता है, preshbyopia होता है तो भी नियर का ही प्रॉब्लम होता है। यानी कि हमारा इसका answer जो होगा बोथ ऑफ द एबव, यानी कि सी वाला सही है, बोथ ऑफ द एबव सही रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट है optical condition of aphakia include और एक्सेप्ट। देखिए ऑप्टिकल कंडीशंस यानी कि ऑप्टिकल जो कंडीशंस होते हैं अफेकिया के, वो किसमें किसमें होते हैं, किसी एक को छोड़ करके। ठीक है, इसमें एक ऐसा है जिसको छोड़ करके, अफेकिया का छोड़ करके होता है। तो लॉस ऑफ अकोमोडेशंस की कंडीशंस में, या astigmatism अगेंस्ट रूल, या इनलार्जमेंट ऑफ रेटिनल इमेज, या फिर myopia. ठीक है, तीसरा देखिएगा क्या इसका सही है, यानी loss of accommodation aphakia conditions में हो, होता ही है, astigmatism अगेंस्ट रूल होता ही है, इनलार्जमेंट ऑफ रेटिनल इमेज होता ही है, myopia नहीं होता। ठीक है, optical condition of aphakia include all except myopia आपका अफेकिया की कंडीशंस में नहीं होता है, क्योंकि अफेकिया कंडीशंस में आप देखते होंगे लगभग प्लस दस नंबर तक या प्लस ग्यारह, दस ग्यारह नंबर तक लगाया जाता है। ठीक है, myopia में आपका माइनस नंबर लगता है, तो यानी सीधा सीधा myopia इसका सही answer है। इसमें बोला है छोड़ करके, यानी कि अफेकिया के जो कंडीशंस है उसको छोड़ करके, तो myopia को छोड़ करके, तो यानी myopia सही है यहाँ पे। Unilateral aphakia can be treated by, unilateral aphakia can be treated by, देखिए यूनिलैटरल का मतलब सिंगल आई में। ठीक है, अगर सिंगल आई में अफेकिया क्या होता है, अफेकिया यानी एब्सेंस ऑफ क्रिस्टलाइन लेंस, यानी कि आपकी आंखों में अगर लेंस नहीं होता है तो उसी को हम अफेकिया कहते हैं। तो unilateral aphakia can be treated by, तो यूनिलैटरल अगर यानी एक आँख में अगर आपको अफेक्ट किया है तो उसको कैसे ट्रीट किया जा सकता है, कॉन्टैक्ट लेंस की सहायता से या इंट्राऑकुलर लेंस इम्प्लांट करके या फिर बोथ या फिर नॉन। ठीक है, इसमें फोर्थ नंबर पे देखिएगा तो इसका answer क्या होगा, आप कॉन्टैक्ट लेंस भी लगा सकते हैं, इंट्राऑकुलर लेंस इम्प्लांट करके भी, दोनों करके भी आप जो है सही कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है standard power of posterior chamber intraocular lens is. देखिए स्टैंडर्ड पावर, जो आपका स्टैंडर्ड पावर यानी जब हम कैलकुलेट करके नंबर भी निकालते हैं जो पोस्टीरियर चैम्बर में आपका होता है इंट्राऑकुलर जो लेंस लेंस होता है, अगर हम अलग से लगाते हैं लेंस तो कितने डायप्टर का लगभग लगाते हैं आपका स्टैंडर्ड पावर। फाइव नंबर पे देखिए plus twenty dioptre, plus ten dioptre, plus five dioptre या फिर प्लस फिफ्टीन डायप्टर होता है। तो पाँच नंबर में आपका जो है इसका जाहिर सा है प्लस ट्वेंटी डायप्टर ही होगा, प्लस ट्वेंटी डायप्टर ही सही है इसका answer है। नेक्स्ट है आपका cylindrical lenses are present in. Cylindrical lenses जो है कब प्रेजेंट होते हैं, cylindrical lenses present in presbyopia में, astigmatism कंडीशंस में, myopia में या फिर squint की कंडीशंस में होता है। जो सिलेंडर लेंस होता है वो किस कंडीशंस में होता है, बहुत ही सिंपल है ये तो हर कोई जानते हैं। प्रेसबायोपिया में नहीं होता है, प्रेसबायोपिया में आप जानते ही हैं आपका प्रेसबायोपिया में प्लस लेंसेज लगते हैं, प्लस स्फेरिकल astigmatism में है, astigmatism में ही आपका सिलेंड्रिकल लेंस लगता है, myopia में माइनस लेंस लगता है, squint में आपका प्रिज्म लगता है। तो cylinder lenses are prescribed in, यानी सिलेंडर लेंस का प्रेस्क्राइब किया जाता है कौन से कंडीशंस में, astigmatism के कंडीशंस में प्रेस्क्राइब किया जाता है। ए न्यू बार्न is invariably, यानी अगर जो अगर कोई भी न्यू बार्न हो रहा है यानी बेबी न्यू बार्न हो रहा है तो उसमें क्या इनवेरिएबिलिटी आती है, यानी क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, हाइपरमेट्रोपिक होता है या मायोपिक होता है या एस्टिग्मेटिक होता है या फिर अफेकिक होता है। ठीक है, इसमें ध्यान से देखिएगा, a new born is invariably, ठीक है, यानी इनवेरिएबल होता है या हाइपरमेट्रोपिक, मायोपिक या फिर एस्टिग्मेटिक होता है। तो इनवेरिएबली आता है तो यानी इसका मतलब वहाँ पे क्या होगा, एस्टिग्मेटिक होगा। ठीक है, सेवन नंबर पे आपका क्या होगा, एस्टिग्मेटिक होगा। नेक्स्ट है astigmatism is a type of, astigmatism एक प्रकार का क्या है, axial ametropia, index ametropia, curvature ametropia, spherical aberration. ठीक है, astigmatism is a type of, astigmatism क्या होता है, is a type of axial ametropia, index ametropia, curvature ametropia, spherical aberration. ध्यान से देखिएगा, इसमें क्या होगा आपका astigmatism में ये कर्वेचर एमेट्रोपिया होता है। ठीक है, यानी एक प्रकार का आपका क्या होगा, ये कर्वेचर एमेट्रोपिया होगा। ठीक है, नेक्स्ट है hypermetropia काजेज। hypermetropia क्या काज करते हैं, क्या प्रॉब्लम करते हैं? डाइवर्जेंट squint करते हैं या फिर कन्वर्जेंट squint करते हैं, या बोथ ऑफ द एबव करते हैं या फिर नन ऑफ द एबव करते हैं। नाइन नंबर पे देखिएगा, एक डाइवर्जेंट करेंगे या कन्वर्जेंट। hypermetropia है तो hypermetropia में आपका कन्वर्ज करता है, ठीक है, तो hypermetropia में आपका क्या होगा, कन्वर्जेंट squint होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, in retinoscopy, in retinoscopy using a plane mirror when the mirror is tilted toward the right the shadow in the pupil moves to the left in. देखिए रेटिनोस्कोपी यूजिंग प्लेन मिरर, यानी जब हम रेटिनोस्कोपी का यूज करते हैं प्लेन मिरर से, when the mirror is tilted to the right the shadow in the pupil move the left, यानी जब हम मूव करेंगे लेफ्ट में, अगर वो मूव कर रहा है लेफ्ट की तरफ, अगर हम लेके जा रहे हैं उसको राइट, तो ठीक है, तो क्या होगा, hypermetropia होगा या myopia more than minus one dioptre या ईमेट्रोपिया या फिर myopia less than minus one dioptre होगा। टेन नंबर पे देखिए, ठीक है, myopia more than minus one dioptre होगा, ठीक है, इसमें क्या होगा, myopia more than one dioptre होगा, ठीक है। यानी इसका कह रहा है when the mirror is tilted to the right the shadow in the pupil moves to the left, यानी जब हम मिरर को जो है किधर लेके जा रहे हैं, राइट लेके जा रहे हैं, तो शैडो किधर जा रहा है, लेफ्ट की तरफ जा रहा है, तो myopia more than minus one dioptre होगा, ठीक है। नेक्स्ट है optical condition of the eye in which the refraction of the two eyes differ, ठीक है। ऑप्टिकल कंडीशन जो होते हैं, इलेवेंथ नंबर पे देखिएगा, optical condition of the eye in which the refraction of the two eye differs. जब ऑप्टिकल कंडीशंस क्या होते हैं, जब Refraction होता है दोनों आई का क्या होता है, अलग-अलग होता है या नहीं होता है, ठीक है। इलेवेंथ नंबर पे देखिएगा, इलेवेंथ नंबर पे मिक्स्ड astigmatism, इरेगुलर astigmatism या एनाइसोमेट्रोपिया या फिर कंपाउंड astigmatism, ठीक है। इलेवेंथ नंबर का आपका एनाइसोमेट्रोपिया होगा, ठीक है। नेक्स्ट है latent hypermetropia is detected when following mydriatic is used. Latent hypermetropia का यूज हम कब करते हैं, when following mydriatic is used, ठीक है। यानी कब हम डिटेक्ट करना होता है अगर लेटेंट hypermetropia को, कौन सा दवा डालते हैं, एड्रेनलिन, फेनिलेफ्रिन, साइक्लोपेंटोलेट या फिर एट्रोपिन, कौन सा यूज करते हैं, ठीक है। बारह नंबर पे देखिए कौन सा यूज करते हैं, तो इसमें लेटेंट hypermetropia डिटेक्ट करने के लिए हम कौन सा यूज करते हैं, एट्रोपिन ड्रग्स का यूज करते हैं, ठीक है। Next, radial keratometry is useful in, जो रेडियल केरेटोमेट्री होता है वो किस लिए यूजफुल होता है, myopia में, hypermetropia में या preshbyopia में या फिर अफेकिया में। थर्टीन नंबर पे देखिएगा, बहुत ही सिंपल है, रेडियल केरेटोटामी कब करते हैं, केरेटोटामी सॉरी रेडियल केरेटोटामी तभी करते हैं, यानी कार्निया को सही करते हैं myopia की कंडीशंस में, यानी जब आपको myopia होता है तो रेडियल केरेटोटामी किया जाता है। नेक्स्ट आएगी देखिए फोर्टीन नंबर पे, Incident parallel rays come to a focus posterior posterior to the light sensitive layer of retina in. Incident parallel ray यानी पैरेलल रे रे लाइट जा रही है, come to focus posterior of the light sensitive layer of the retina, यानी कि रेटिना के पीछे, सीधा सीधा मतलब है रेटिना की पीछे अगर फोकस कर रहा है तो किस कंडीशंस में फोकस करता है, अफेकिया, hypermetropia या फिर बोथ ऑफ द एबव या फिर नन ऑफ द एबव की कंडीशंस में। तो जाहिर सा है अफेकिया होता है तो भी प्लस लेंस लगता है, hypermetropia होता है तो भी प्लस लेंस लगता है, यानी कि दोनों कंडीशंस में आपका रेटिना के पीछे फोकस करता है। तो इसका जो सही answer होगा वो बोथ ऑफ द एबव होगा, ठीक है। नेक्स्ट है the complications of myopia include all except. Complications जो होते हैं myopia के क्या होते हैं कि इसमें से एक को छोड़ करके, ठीक है। Complication of myopia include all except, यानी कॉम्प्लिकेशंस देखेंगे vitreous degeneration, retinal detachment, cataract, close angle glaucoma. देखिए फिफ्टीन नंबर पे जो है कैटरैक्ट होगा, जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं myopia को, इसमें क्या क्या हो सकता है, ठीक है, इसी एक को छोड़ करके विट्रियस डिजनरेशन हो सकता है myopia की कंडीशंस में, रेटिनल डिटैचमेंट हो सकता है myopia की कंडीशंस में, कैटरैक्ट हो सकता है, क्लोज एंगल ग्लूकोमा नहीं होगा, ठीक है। इसका answer जो होगा क्लोज एंगल ग्लूकोमा नहीं होगा। नेक्स्ट है indistinct distance vision is seen in. देखिए इनडिस्टिंक्ट डिस्टेंस विजन में अगर जो प्रॉब्लम होती है तो कब होता है आपका preshbyopia में या फिर myopia की कंडीशंस में या hypermetropia या फिर नन ऑफ द एबव की कंडीशंस में होता है। सोलह नंबर में देखिएगा, यानी दूर के में जो प्रॉब्लम होती है वो आपको जाहिर सी पता है myopia की कंडीशंस में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है the type of lens used for correction of regular astigmatism include. Regular astigmatism है तो जाहिर सी बात है उसमें कौन सा लेंस लगेगा, ठीक है। सिलेंडर astigmatism जहाँ दिया जाता है तो वहाँ पे सिलेंडर लेंस लगता है, इसलिए यहाँ पे type of lens use for correction of regular astigmatism में बाई कॉन्वेक्स लेंस होगा नहीं, बाई कॉनकेव लेंस होगा नहीं, तो यहाँ पे सिलेंड्रिकल लेंस होगा, नन ऑफ द एबव तो होगा नहीं, इसलिए सिलेंड्रिकल लेंस होगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट है pseudo papillitis is seen in. Pseudo papillitis कब दिखाई देता है, यानी झूठा, स्यूडो का मतलब झूठा पेपिलाइटिस कब दिखाई देता है, hypermetropia की कंडीशंस में, myopia या फिर preshbyopia या फिर नन ऑफ द एबव की कंडीशंस में होता है। अठारह नंबर पे देखिएगा क्या होगा आपका, अठारह नंबर पे hypermetropia की कंडीशंस में ही आपका स्यूडो पेपिलाइटिस दिखाई देता है, ठीक है। जहाँ पे स्यूडो पेपिलाइटिस है तो वहाँ पे आपका hypermetropia सही होगा, ठीक है, उस कंडीशंस में दिखाई देता है। Contact lens may be useful in treatment of all except. Contact lens का यूजफुल किया जाता है ट्रीटमेंट, किसके ट्रीटमेंट में, इसमें कॉन्टैक्ट लेंस का may be useful in treatment of किसी युग को छोड़ करके, ठीक है। केराटोकोनस की कंडीशन में कॉन्टैक्ट लेंस लगाते हैं, या रिफ्रैक्टिव एनाइसोमेट्रोपिया में, या फर्स्ट इंडोथीलियल डिस्ट्रॉफी में या सीवियर केराटोकंजक्टिवाइटिस सिक्का की कंडीशंस में लगाते हैं, ठीक है। नाइनटीन नंबर पे देखिए, तो नाइनटीन नंबर का यही इंडोथीलियल डिस्ट्रॉफी की कंडीशंस में हम नहीं लगाते हैं कंटेक्ट लेंस, ठीक है। जब इंडोथीलियल डिस्ट्रॉफी हो जाती है तो हम इसका यूज नहीं करते हैं। नेक्स्ट है prism are used in ophthalmology to measure and to treat. Prism का यूज़ हम जो ऑप्थेल्मोलॉजी में करते हैं और मेजरमेंट करने के लिए और ट्रीटमेंट करने के लिए होता है। तो किस कंडीशंस में होता है, हेट्रोफोरिया या हेट्रोट्रोपिया या फिर बोथ या फिर कोई भी नहीं। ट्वेंटी नंबर देखिएगा, ट्वेंटी नंबर में यानी यहाँ पे हेट्रोफोरिया सीधा सीधा squint दोनों के में आते हैं, तो यहाँ पे बोथ से लिया गया है, यानी हेट्रोफोरिया हेट्रोट्रोपिया दोनों में। Hard contact lens is made up of, hard contact lens किससे बना हुआ होता है, ठीक है, आपका हेमा से या पौमा से या फिर पीबीपी या पीबीसी से बना होता है। तो हार्ड कॉन्टैक्ट लेंस सभी लोग जानते हैं पामा से बना हुआ है, पॉलीमेथाइल मेथेक्लेट्स, ठीक है, पामा से होता है। नेक्स्ट है biconvex lens is used in all except. Biconvex lens हम यूज करते हैं किसी एक को छोड़ करके। बाई कॉन्वेक्स यानी डबल कॉन्वेक्स यूज करते हैं अफेकिया की कंडीशंस में, preshbyopia में या फिर astigmatism में या फिर hypermetropia में। जाहिर सा है अफेकिया, ठीक है, आपका अफेकिया की कंडीशंस में हम यूज करते ही हैं, preshbyopia में यूज करते हैं, hypermetropia में करते हैं, लेकिन astigmatism में हम कौन सा लेंस यूज करते हैं, सिलेंडर लेंस यूज करते हैं। तो आपका astigmatism सही है। In compound hypermetropic astigmatism, compound hypermetropic astigmatism में क्या होगा, both the foci are in front of retina, both the foci are behind the retina, one focus is front and one focus is behind the retina, none of the above. Twenty three पे देखिए, देखिए इसमें आपका हाइपरमेट्रोपिक है, कंपाउंड है, तो ये आपका ये कहाँ पे हाइपरमेट्रोपिक दिया है, तो ये बिहाइंड द ही रेटिना रहेगा, ठीक है, यानी कि बी वाला सही है आपका, behind the retina, both the foci are behind the retina, यानी यहाँ पे दोनों फोकस जो आपका रेटिना के पीछे करेगा, यहाँ पे हाइपरमेट्रोपिक दिया है इसीलिए। Determination of the refraction is done by all except, determination of the lens is done by all except, ठीक है। देखिए determination of refraction is done, ठीक है, Refraction का डिटरमाइन करते हैं किसकी सहायता से, किसी एक को छोड़ करके, ठीक है। रेटिनोस्कोपी से क्या करते हैं, क्या रिफ्रैक्टोमीटर से करते हैं, या फिर केराटोमीटर से करते हैं, या फिर पेरीमीटर, पेरीमीटर से करते हैं। तो इसमें एक को छोड़ करके जो है आपका जिससे हम Refraction करते हैं, बाकी एक से इसमें से नहीं करते हैं। तो ट्वेंटी फोर में देखिएगा कौन से नहीं करते हैं, ठीक है।
यहाँ पे रेटिनोस्कोपी का भी यूज़ किया जाता है, रिफ्रैक्टोमीटर का भी यूज़ किया जाता है, केरेटोमीटर्स का भी यूज़ किया जाता है, बस आपका पेरीमीटर का यूज़ नहीं किया जाता है, ठीक है, इसमें पेरीमीटर का यूज़ नहीं करते हैं। नेक्स्ट है retinoscopy is done in a dark room at a distance of. Retinoscopy हम डार्क रूम में करते हैं, कितनी दूरी पे करते हैं, ठीक है, कितना दूरी होता है, वन मीटर का, टू मीटर, थ्री मीटर या फिर सिक्स मीटर की दूरी होती है। इसमें क्या आपका सही है, तो आपका वन मीटर सही है, ठीक है, यानी एक मीटर की दूरी से ही हम रेटिनोस्कोपी करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है drug of choice for pupillary dilation is children in children is, drug of choice for pupillary dilation, जो ड्रग का चॉइस हम करते हैं प्यूपिलरी डायलेशन इन चिल्ड्रेन, ठीक है, जो प्यूपिलरी डायलेशन इन चिल्ड्रेन यानी चिल्ड्रेंस में, बच्चों में हमें प्यूपिल को डायलेट करना होता है तो कौन सा यूज करते हैं, एट्रोपिन का, होमेट्रोपिन, स्कोपोलामाइन या फिर साइक्लोपेंटोलेट, ठीक है। देखिए ट्वेंटी सिक्स में कौन सा सही है, ट्वेंटी सिक्स का ध्यान से देखिएगा, एट्रोपिन या होमेट्रोपिन या फिर स्कोपोलामाइन या फिर साइक्लोपेंटोलेट, ठीक है, तो एट्रोपिन ही इसका सही answer है, ठीक है, एट्रोपिन का ही ज़्यादातर यूज किया जाता है पीपल को डायलेट करने के लिए। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स पे आइए, ट्वेंटी सेवन पे, out of the following which is the shortest acting mydriatic, यानी कि इसमें बहुत ही शॉर्ट टाइम जो है एक्टिंग करता है मिड्रियाटिक का, यानी कि हम दवा डालते हैं और कुछ ही समय के लिए होता है, तो कौन सा होता है, ट्वेंटी सेवन पे देखिएगा, ठीक है, ट्रोपिकामाइड या फिर होमेट्रोपिन या साइक्लोपेंटोलेट या फिर एट्रोपिन का यूज करते हैं। ट्वेंटी सेवन में आपका जो है वो सही है ट्रोपिकामाइड। ट्रोपिकामाइड का यूज देखते होंगे आपका कैटरेक्ट की सर्जरी में भी किया जाता है, क्योंकि ये तीन से चार घंटे तक जो है आपका मिड्रियाटिक का जो इफेक्ट रहता है वो पड़ा रहता है, ठीक है, ट्रोपिकामाइड का, इसीलिए ट्रोपिकामाइड जो है शॉर्टेस्ट एक्टिंग मिड्रियाटिक है। नेक्स्ट है frequent changes of presbyopia glasses in early symptom of, यानी लगातार frequent change of presbyopic glass, यानी प्रेसबायोपिक ग्लास में आ, बहुत जल्द जल्द जो है चेंज होते रहते, इज एन अर्ली सिम्टम, ये किस चीज़ का सिम्टम है, ट्वेंटी एट पे देखिएगा ये किस चीज़ का सिम्टम है, क्लोज एंगल ग्लूकोमा का सिम्टम है, ठीक है, क्लोज एंगल या ओपन एंगल या सेनाइल या फिर आफ्टर कैटरेक्ट, तो ये आपका क्लोज एंगल ग्लूकोमा का ही सिम्टम है, ठीक है, ट्वेंटी एट पे क्लोज एंगल ग्लूकोमा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका accommodation is maximum in, twenty nine पे देखिएगा, अकोमोडेशन इज मैक्सिमम इन आपका मैक कब होता है अकोमोडेशन हमारी करता है चाइल्डहुड या अडल्टहुड या फिर मिडल एज या ओल्ड एज। सभी लोग जानते हैं अकोमोडेशन जब बचपन में रहते हैं तो बहुत ही बढ़िया सा करता है, ठीक है। ट्वेंटी नाइन पे देखिए चाइल्डहुड सही है इसका, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी नंबर पे देखिए, treatment of choice in aphakia is, यानी कि हम ट्रीटमेंट जो चॉइस करते हैं अफेकिया में तो क्या यूज करते हैं, कॉन्टैक्ट लेंस या स्पेक्टिकल या एंटीरियर चैम्बर इंट्राओकुलर लेंस या पोस्टीरियर चैम्बर इंट्राओकुलर लेंस। तो अफेकिया कंडीशंस में हम पोस्टीरियर चैम्बर इंट्राओकुलर लेंस से ही यूज करते हैं, ठीक है। डी वाला आपका सही है, ठीक है, पोस्टीरियर चैम्बर इंट्राओकुलर लेंस का करते हैं, ठीक है। यह था एरर्स ऑफ रिफ्रैक्शंस, यानी जो आपके रिफ्रैक्शंस में से रिलेटेड थे, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपके लिए जो है, ठीक है। मिलते हैं अगले दिन हम नए वीडियो के साथ जो है, डेली आठ बजे आपको कोई ना कोई सुबह शाम में ज़रूर ही आपको मिलेंगे। आप ज़रूर देखते रहिए, अपनी तैयारी करते रहिए। Best of the luck, thank you.